राधे राधे दोस्तों, नमस्ते। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी एकदम बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे और खुश होंगे। तो अभी टाइम हो रहा है शाम का, अभी चार बज रहा है। तो हम कुछ बनाने की तैयारी कर रहे हैं और कल का जो वीडियो देखे थे वो दोपहर तक का था, ये उसके बाद से स्टार्ट किए हैं, दोपहर के बाद से। तो अभी शाम का टाइम है, बच्चों को स्कूल से लेकर आ गए हैं और ये ना कुछ बादाम वगैरह है, ड्राई फ्रूट, तो इसको निकाल रहे हैं। जो चाहिए था उसको निकाल लिया है, बाकी जो बचा तो डब्बे में करके रख दिए हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं और बच्चों के लिए ही खास करके बना रहे हैं, सर्दियाँ अब जाने ही वाली है और कब से सोच रहे थे बनाएँगे बनाएँगे करके बना नहीं पा रहे थे। तो जो भी चीज़ें हमको चाहिए थी वो सारी चीज़ें हम निकाल कर रख लिए हैं और चढ़ाएँगे अब कढ़ाई, क्योंकि कढ़ाई एक बार गर्म हो जाने से फिर निकालने से चीज़ ना फिर कढ़ाई ज़्यादा गर्म हो जाएगा, जलने लगता है चीज़, तो इसीलिए एक जगह इकट्ठा कर लिए हैं निकाल के। और ये देखिए ये गोंद का पैकेट है, ये गोंद लाकर रखे हुए थे, कितना दिन हो गया लेकिन इसको बना नहीं पा रहे थे हम। इधर संक्रांति में लड्डू वगैरह बना तो इसको फिर छोड़ दिए। और ये सौ ग्राम का पैकेट है, ये ना डी मार्ट से लेके आए हैं, कहीं पे भी ये मिल जाता है आसानी से। और ये शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है और इस ठंड के मौसम में ना ये ज़रूर से खाना चाहिए, इससे ना गर्माहट होती है शरीर में। तो देखिए इसको थोड़ा सा घी डाल के, एक मुट्ठी डाल के इसको भून लेते हैं। और ये डालने से ना घी में एकदम ही ये बड़ा साइज़ में हो जाता है, फूल जाता है और हल्का हो जाता है। तो देखिए थोड़ा थोड़ा ही घी डाले हैं, क्योंकि ज़्यादा घी डालेंगे तो ये बहुत ज़्यादा सोख करता है घी, तो इसीलिए एक एक चम्मच करके इसको डाल के भून कर निकाल लेंगे सारा गोंद को। उसके बाद कुछ ड्राई फ्रूट वगैरह भूनेंगे, जो भी घी बचा रहेगा। देखिए इसी तरह एक एक चम्मच घी डाल रहे हैं, इसको तो एकदम थोड़ा सा डालें और ये देखिए अपने आप ये बड़ा हो जाएगा साइज़ में और एकदम ना हल्का हो जाता है। अगर इसको उंगली से चूरेंगे ना तो ये पूरा पेस्ट हो जाएगा। तो इसी तरह सारे गोंद को भून कर पहले निकाल लेते हैं, उसके बाद भूनेंगे दूसरी चीज़ें। और ये लड्डू ना हम बहुत ही कम घी में ही बना रहे हैं, इसमें ज़्यादा घी लगता है लेकिन हम बहुत ही कम घी में बना रहे हैं, क्योंकि मेरे पास घी भी ना थोड़ा सा लास्ट ही था, तो जो भी घी था उसमें ही हम बनाए हैं और बड़े आराम से बनकर ये तैयार हो गया था। तो ये देखिए सारा गोंद भून लिए हैं और ये सौ ग्राम था और भून कर देखिए कितना ज़्यादा हुआ है। और ये देखिए बादाम ले लिए हैं थोड़ा सा, इसमें भी एक चम्मच घी डाल के इसको भी भून लेंगे पहले और उसके बाद फिर भूनेंगे काजू। जो भी ड्राई फ्रूट आप इसमें डाल सकते हैं, डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। और ये देखिए गोंद, इसको ना उंगली से ऐसे चूरेंगे तो ये देखिए पूरा पेस्ट हो जाता है। और आप इसमें थोड़ा सा काजू ज़्यादा करके डाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास काजू भी थोड़ा सा ही था तो हम जितना सा था वो सारा डाल दिए। और बादाम देखिए हल्का सा लाल हो गया है, क्रंची हो जाए बस इतना सा। तो इस सारे बादाम को निकाल लेते हैं ये। और इन सभी में ना घी एकदम ही कम लगता है, कोई ज़्यादा सिर्फ गोंद भूनने में थोड़ा सा ज़्यादा घी का यूज होता है। और देखिए इतना सा काजू था तो इसको भी भून कर निकाल लेते हैं। उसके बाद भूनेंगे थोड़ा सा मखाना।
तो अब भूनेंगे मखाना, काजू तो भुन गया, सारी चीज़ें भूनकर तैयार हो चुकी है, सिर्फ ये मखाना बाकी है। तो इसको भी डालकर भून लेते हैं। थोड़ा सा इसमें डाल दिए हैं घी और इसको भी ना एकदम हल्का ही भूनना है, दो तीन मिनट के करीब, सिर्फ ये क्रंची हो जाए, फूटने लगे बस, ताकि इसको हमको पीसना है इन सभी चीज़ों को। आप इसमें चाहें तो कुछ सीड्स वगैरह जैसे कि पम्पकिन सीड्स सब होता है, सनफ्लावर सीड्स, वो सब डाल सकते हैं, लेकिन वो सब हम नहीं डाल रहे हैं, सिंपल बस इतने से ही ड्राई फ्रूट से बना रहे हैं इसको। तो मखाना मेरा भुन गया है, फोड़ने से ये फूट जा रहा है बड़े आराम से, तो इसको निकाल लेते हैं। उसके बाद ना इसको हम आटे के साथ बनाएंगे थोड़ा सा, तो आटा भी भूनना है हमको। और आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा ना दो तीन चम्मच के करीब बेसन भी डाल सकते हैं, लेकिन हम सिर्फ आटे से ही बना रहे हैं। और अभी यहाँ पे घी नहीं डाले हैं, पहले आटा को डाल के अच्छे से इसको सूखा ही भूनेंगे। दो तीन मिनट ये आटे ना अच्छे से भूनकर तैयार हो जाएगा, थोड़ा सा हल्का हो जाएगा ये भुरभुरा सा, तब इसमें घी ऐड करेंगे। और मेरे पास ना अभी ज़्यादा घी लास्ट ही है, कम ही घी है, तो हम जितना सा घी है उतने से घी से ही बनाएंगे इसको। तो इसमें सिर्फ दो तीन चम्मच हम घी डाले थे आटे में, सिर्फ दो तीन चम्मच डाल देते हैं क्योंकि इतना सही है, थोड़ा सा बचा कर रखेंगे हल्का सा, क्योंकि लास्ट में अगर ज़रूरत पड़े तो डालेंगे। तो ये देखिए इतना सा ही घी डाले थे, इतने से में ना लड्डू बनकर मेरा अच्छे से तैयार हो गया था। और इसमें ज़्यादा घी का ज़रूरत नहीं पड़ा क्योंकि आटे भूनने में तो घी ज़्यादा जाता है, लेकिन हम कम घी में बनाकर तैयार किए। तो ये देखिए घी के साथ आटे को अच्छे से भूनेंगे धीमी आंच पे करके। और ये देखिए अभी यहाँ पे कलर कितना चेंज हो गया है और अभी ना थोड़ा सा ये आटा अपने आप हल्का होता जाएगा। और स्टार्टिंग में ना चम्मच चलाने में बनता नहीं है, हाथों में थोड़ा सा दर्द हो जाता है क्योंकि आटा एकदम भारी भारी सा लगता है। और अभी इस टाइम पे ना पूरा हल्का हो चुका है आटा यहाँ पे, तो चम्मच एकदम आसानी से चलते बन रहा है देखिए। तो ये देखिए आटा भूनकर हो गया है मेरा तैयार और एकदम कलर चेंज हो गया और अच्छा सा इससे खुशबू भी निकल कर आ रहा है। तो ये देखिए आटा भूनकर हो गया तैयार, तो इसको गैस कर देते हैं यहाँ पे बंद। और गैस बंद है लेकिन कढ़ाई यहाँ पे गरम है, तो आटे को चलाते रहेंगे थोड़ा सा एक दो मिनट के करीब, ताकि आटा जले नहीं, नहीं तो नीचे से लग जाएगा आटा। और आटा भूनकर सारी चीज़ें भूनकर तैयार हो चुकी है। जब तक आटा भून रहा था तो ये सब चीज़ें ना जितनी भी चीज़ें थी तो ये सब अच्छे से ठंडा हो चुका था। तो सारी चीज़ों को ना बारी बारी से अच्छे से थोड़ा सा दरदरा सा पीस कर तैयार करते हैं, जितने से भी ड्राई फ्रूट थे। और गोंद को भी ना थोड़ा सा दरदरा पीस कर तैयार कर लेंगे। तो सबसे फर्स्ट में मखाना पीसे हैं, उसके बाद फिर बादाम, काजू और गोंद, बस इतनी सारी चीज़ों को पीस कर तैयार करना है। और इस गोंद को भी ना थोड़ा सा दरदरा पीस लिए हैं। देखिए इन सभी चीज़ों को एक जगह इकट्ठा कर लेंगे, एक ही साथ रखते जा रहे हैं क्योंकि इसी बर्तन में मिक्स करेंगे। और आटा भी मेरा अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है तो इसको भी ना निकाल लेते हैं। इन सभी मिश्रण के साथ ही इसको निकाल कर तैयार कर लेते हैं। और थोड़ा सा हमको गुड़ पिघलाना है क्योंकि गुड़ के साथ ही बना रहे हैं इसको। चीनी इसमें नहीं डाल रहे हैं क्योंकि चीनी इन सभी चीज़ों के साथ अच्छा लगता भी नहीं है, थोड़ा सा सेहत के लिए भी हानिकारक है चीनी।
तो गुड़ से ही बना रहे हैं। चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास गुड़ था तो हम इसी को डाल रहे हैं और अभी ठंड में ना गुड़ खानी भी चाहिए। तो देखिए अंदाजे से ही डाल रहे हैं, करीब आधा के जी गुड़ इसमें डाले हैं क्योंकि इतने सारे ड्राई फ्रूट है, आटा है तो इसमें थोड़ा सा मीठा लगेगा तो अच्छा रहता है। तो गुड़ देखिए मेरा पिघल चुका है तो इसमें एक चम्मच डाल दिए हैं घी, क्योंकि घी डालने से ना थोड़ा सा सॉफ्ट रहता है चाशनी। और चाशनी तो करेंगे नहीं, सिर्फ इसको पिघलाएँगे। तो ये गुड़ देखिए थोड़ा सा हल्का हो गया है, इसको पूरा कड़क चाशनी हमको नहीं करना है, सिर्फ पिघलाना है बस। तो यहाँ देखिए गुड़ अच्छे से पूरा हल्का हो चुका है तो गैस कर दिए हैं बंद। और ये जो सारी चीज़ों का मिश्रण था ना, इसमें डालेंगे थोड़ा सा जायफल, क्योंकि जायफल अभी सर्दी में सर्दी के लिए ही लड्डू ये खास करके बना रहे हैं तो जायफल जाएगा इसमें। काली मिर्च का पाउडर भी आप डाल सकते हैं, लेकिन हम काली मिर्च नहीं डाले हैं। ये आधा जायफल का पाउडर डाल दिए और थोड़ा सा ना सौंठ पाउडर डाले हैं। और जायफल को ऐसे कद्दूकस करके डाल दिए, बड़े आराम से कद्दूकस घिस जाता है वो। और सौंठ पाउडर डाल दिए करीब दो चम्मच के करीब और ये गुड़ का चाशनी डाल दिए इसमें। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से पहले करते हैं मिक्स और चम्मच से नहीं हो रहा था, हाथ से इसको मिक्स करेंगे। थोड़ा सा ठंडा हो गया है, हाथ से छूते बन रहा है, ज़्यादा गर्म नहीं है। तो ध्यान रहे कि ज़्यादा गर्म ना हो। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है हाथ से, उसके बाद बनाते हैं लड्डू। और थोड़ा सा ना कड़े हाथ से दबाकर बनाने से ये आराम से बन जा रहा है। अगर ना बने तो थोड़ा सा इसमें घी ऐड कर दें। और ये देखिए बनकर तैयार हो जा रहा है बड़े ही आराम से। और हम दोनों हाथों से ही बना रहे हैं क्योंकि जल्दी ये बन जाएगा। और लास्ट में ना थोड़ा सा ठंडा हो गया था तो नीचे का ना जो भी थोड़ा सा बचा था तो वो बनते नहीं बन रहा था, तो हमको थोड़ा सा गुड़ पिघला कर उसमें और डालना पड़ा था। तो फिर बाद में वो भी बनकर तैयार हो गया। तो इतने से लड्डू बनकर मेरे पूरे हुए थे तैयार। ये करीब एक किलो से ज़्यादा लड्डू बनकर तैयार हुए थे। तो ये देखिए इतना सा लड्डू बनकर हुआ है तैयार मेरा। और थोड़ा सा मैं ना गुड़ ज़्यादा दिख रहा है, थोड़े से में कम दिख रहा है, क्योंकि इतना सा ना नीचे लास्ट में बैठ गया तो फिर वो बन नहीं रहा था, पूरा खुला खुला ही था। तो थोड़ा सा गुड़ पिघला कर डाल दिए। और ये सर्दियों की ये ख़ास लड्डू बनकर हो चुकी है तैयार। कैसी लगी आपको ये लड्डू की रेसिपी बताइएगा। और ये हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, तो आप लोग भी बनाकर इसे ट्राई कर सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं, बड़ों को दे सकते हैं, कोई भी बड़े आराम से खा सकते हैं इसको। तो चलिए मिलते हैं फिर से आप लोगों से एक नए वीडियो में। ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Bye bye, Radhe Radhe.